मतलब आपका पैसा घट जाएगा सेविंग बैंक अकाउंट में। The more you earn, जितना ज्यादा आप समय, मैं investing करूं कहां पर ताकि मुझे बेस्ट रिटर्न मिले, आपका डिजायर्ड अमाउंट क्या है, ये आप निर्णय लें।
This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India.
Hi friends, मैं हूं Dr. Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम में से हर व्यक्ति अपनी लाइफ में financial freedom हासिल करना चाहता है। इसी वजह से वो यूट्यूब पर बहुत सारे Videos सर्च करता रहता है कि भाई हज़ार रुपये महीना इन्वेस्ट करें एक करोड़ रुपए हो जाएंगे, दस हज़ार रुपये महीना इन्वेस्ट करें एक करोड़ हो जाएंगे, दस करोड़ हो जाएंगे, पचास करोड़ हो जाएंगे, सौ करोड़ हो जाएंगे। पर क्या सच में आपके पास इतना समय है कि बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल, चालीस साल तक आप इन्वेस्ट करते रहें? तो financial freedom को हासिल कैसे किया जा सकता है? आज मैं आपको बताऊंगा एक सौ एक परसेंट वो सही फार्मूले जिसको अपनाकर आप अपने जीवन में financial freedom को आसानी से अचीव कर सकते हैं। फ्रेंड्स, financial freedom को अचीव करने के लिए ना सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपकी अच्छी अर्निंग होनी चाहिए। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि क्या हर व्यक्ति की अच्छी अर्निंग है? अगर अच्छी अर्निंग नहीं है तो वो अपने टारगेटेड financial freedom को कैसे अचीव करेगा? फ्रेंड्स, ध्यान रखिए, अगर आप रेगुलर इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आपकी अर्निंग बढ़ेगी, अर्निंग बढ़ेगी तो सेविंग बढ़ेगी और सेविंग बढ़ेगी तो इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी। प्रश्न ये भी उठता है कि मैं सेविंग करूं कहां पर, मैं investing करूं कहां पर ताकि मुझे बेस्ट रिटर्न मिले। आज इन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो बात करते हैं कैसे अपने financial freedom को हम अचीव कर सकते हैं। इसीलिए कहा जाता है the more you learn the more you earn. जितना ज़्यादा आप समय अपनी लर्निंग पर लगाएंगे, अपने आप को अपग्रेड करने पर लगाएंगे, नई नई चीज़ों को सीखने में, समझने में, इंप्लीमेंट करने पर लगाएंगे, उतनी ज़्यादा आपके नॉलेज एनहांस होगी और जितनी ज़्यादा नॉलेज एनहांस होगी उतना ही ज़्यादा आसानी से आप अपनी अर्निंग को बढ़ा पाएंगे। फ्रेंड्स, अर्निंग को बढ़ाने पर ना निरंतर फोकस करना चाहिए, चाहे वो डायरेक्ट अर्निंग हो या पैसिव अर्निंग हो। मतलब ऐसे ऐसे रिसोर्सेज जनरेट करना जहां से आपको पैसा आना शुरू हो जाए। The more you learn the more you earn, the more you earn the more you save. जितना ज़्यादा पैसा आप कमाएंगे, जितना ज़्यादा आपकी अर्निंग होगी, उतना आसानी से आप ज़्यादा सेविंग भी कर पाएंगे। और the more you save the more you invest. Invest तो तभी करेंगे जब पैसा आपके पास बचेगा। इसीलिए ज़रूरत है सेविंग को सही तरीके से इन्वेस्ट करने की, ताकि अपने financial freedom को, अपने फाइनेंशियल गोल को हम बहुत आसानी से अचीव कर सकें। अब प्रश्न ये उठता है कि भाई हम इन्वेस्ट करें तो कहाँ करें और कितना अमाउंट करें। ध्यान रखिए, अगर आप अपनी अर्निंग का सिर्फ दस परसेंट नियमित रूप से इन्वेस्ट करते हैं तो आप एक बहुत बड़ा अमाउंट financial freedom के लिए हासिल कर सकते हैं, बशर्ते आप वो कंसिस्टेंसी से लगातार करते रहें। सीधा सीधा सिद्धांत है कि हम कहाँ इन्वेस्ट करें ताकि मैक्सिमम रिटर्न मिले, उसके अलग अलग तरीके हैं। नंबर वन, अगर आप सेविंग अकाउंट में डिपॉजिट करते हैं ना तो आपको साढ़े तीन से चार परसेंट का रिटर्न मिलने वाला है। मतलब आपके पैसे को बढ़ने में बहुत लंबा समय लगेगा और जितना रेट ऑफ इंटरेस्ट ये पे कर रहे हैं उससे ज़्यादा इन्फ्लेशन गैप है, मतलब मुद्रास्फीति की दर इससे ज़्यादा है, महंगाई दर इससे ज़्यादा है। आप जो आज आपके एक लाख रुपए की वैल्यू है वो एक साल बाद सेविंग अकाउंट में एक लाख तीन हज़ार पाँच सौ या एक लाख चार हज़ार की होगी। पर उस समय पर अगर सेवन परसेंट इन्फ्लेशन है तो इसका मतलब एक लाख सात हज़ार की वैल्यू हो जाएगी उस पैसे के बराबर, मतलब आपका पैसा घट जाएगा सेविंग बैंक अकाउंट में, उसकी वैल्यू डिग्रेड हो जाएगी। अगर यही बात आप फिक्स्ड डिपॉजिट पर करते हैं, आपने कहा चलो ठीक है सेविंग नहीं करते, सेविंग अकाउंट में नहीं डालते, हम अपने पैसे को एफडी में डालते हैं, तो एफडी में आपको सात परसेंट का इंटरेस्ट मिलने वाला है। अगर मान लीजिए महंगाई दर भी सात परसेंट है और आपको सात परसेंट मिल रहा है तो आपका पैसा उतना ही रहने वाला है। मतलब आज जो वैल्यू एक लाख की है, एक साल बाद वो एक लाख सात हज़ार की होगी और एफडी पर मिलने वाला इंटरेस्ट भी सात हज़ार होगा। इसका मतलब वैल्यू आज के एक लाख की एक लाख सात हज़ार के बराबर ही हो जाएगी। इंटरेस्ट मिलने के बाद भी आपका पैसा बढ़ेगा नहीं। तो करना क्या है, म्यूचुअल फंड्स में निवेश करना है। फ्रेंड्स, अगर आप म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं तो बारह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलता है। ध्यान रखिए, यहाँ ट्रेडिंग नहीं करनी है, आपको म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है। और investing की बात करते हैं तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। ये लॉन्ग टर्म की ड्यूरेशन जितनी ज़्यादा बड़ी होगी उतना ज़्यादा रेट ऑफ रिटर्न आपको मिलने वाला है। इसीलिए म्यूचुअल फंड में बारह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलता है, ऐसा माना जाता है। लॉन्ग टर्म में पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, ये रिटर्न बढ़ जाता है अगर हम पच्चीस साल, तीस साल, पैंतीस साल के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं। बात करते हैं इक्विटी की। शेयर में अगर आप इक्विटी में इन्वेस्ट करते हैं तो अट्ठारह परसेंट से लेकर कोई लिमिट नहीं है। कहते हैं ना कि ग्रोथ की पॉसिबिलिटी की लिमिट है, ठीक उस तरह से यहाँ पर रिटर्न की भी लिमिट कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर हमें क्या देखना है कि अठारह परसेंट से लेकर बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, साठ परसेंट तक का रिटर्न मिलता है। लेकिन ये कैसे निर्णय लें कि कब निवेश करें और कब पैसा विड्रॉ करें, इसको समझने के लिए हमें शेयर बाजार के ट्रेंड को समझना होगा। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं investing की। फ्रेंड्स, investing करते समय ना एक कंपैरिजन भी हम लोग कर लेते हैं कि भाई हम नॉर्मल investing करें या compound interest लगाकर investing करें। तो एक कैलकुलेशन अगर आप देखेंगे, मान लीजिए आपने एक बार लमसम अमाउंट एक लाख रुपए डिपॉजिट कर दिया, इन्वेस्ट कर दिया और आपको नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न बारह परसेंट मिल रहा है पैंतीस साल के लिए किया। अभी प्रश्न यहाँ पर ये होगा कि सर पैंतीस साल का समय किसके पास है, मेरी एज ही पैंतीस साल है तो सत्तर साल का होऊंगा तब इंजॉय करूंगा, या मेरी एज मान लीजिए चालीस साल है तो पैंतीस साल मतलब पचहत्तर साल का होकर इंजॉय करूंगा। तो फ्रेंड्स, अभी मैं सारे एग्जाम्पल आपको देने वाला हूँ, आपकी सारी दुविधाओं को सॉल्व करने वाला हूँ। अभी आप समझ लीजिए बारह परसेंट का रिटर्न मिलता है और पैंतीस साल के लिए आप इन्वेस्ट करते हैं, एक लाख की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पैंतीस साल में एक लाख रुपए पर बयालीस लाख रुपए आपको इंटरेस्ट मिलेगा, सिर्फ बारह परसेंट से। मतलब बयालीस लाख जमा एक लाख, तिरतालीस लाख रुपए आपकी पूंजी हो जाने वाली है। लेकिन ये समय अवधि भी तो बहुत बड़ी है। अगर यही इन्वेस्टमेंट हम compound interest की पावर को समझते हुए करें, मतलब ऐसे निवेश करें जहां पैसे पर तो ब्याज मिले ही मिले, प्लस आपके ब्याज पर भी ब्याज मिलना शुरू हो जाए, चक्रवर्ती ब्याज आपको मिले। compound interest अगर बारह परसेंट है और पैंतीस साल के लिए आपने एक लाख रुपए डिपॉजिट किया है तो आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो मिलेगा चौंसठ लाख इकतीस हज़ार। मतलब पैंतीस साल बाद आपकी इन्वेस्टमेंट पैंसठ लाख इकतीस हज़ार हो जाने वाली है। तो ध्यान रखिएगा, compound interest की पावर ज़्यादा अच्छे से काम करती है।
बशर्ते हम ठीक तरह से ठीक जगह पर निवेश करें और लंबे समय के लिए निवेश करें। अब ये लंबे समय की परिभाषा इस बात पर निर्भर करती है कि आपकी आयु कितनी है। अगर आप पंद्रह साल के हैं और आप बीस साल के लिए निवेश करते हैं तो पच्चीस साल अपनी यंग एज पर उस पैसे को इस्तेमाल कर पाएंगे। पर आप अभी से ही पच्चीस साल के हैं और पच्चीस साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो क्या पचास साल पे एंजॉय करेंगे? तो हमें क्या समझना है कि कितना अमाउंट इन्वेस्ट करना है, कितनी ड्यूरेशन के लिए इन्वेस्ट करना है और आपका डिजायर्ड रिजल्ट क्या होगा, इसके बारे में बात करनी है। फाइन, तो बात करते हैं कि compound interest काम कैसे करता है। compound interest में अमाउंट जो आता है ना, जो आपका डिजायर्ड अमाउंट है, जो आपको चाहिए, उसका फार्मूला है P. P stands for principal, कितना पैसा आपने निवेश किया है। फॉर एग्जाम्पल आपने दस हज़ार रुपये निवेश किया है, या आपने एक लाख निवेश किया है, या आपने पाँच लाख निवेश किया है। वन प्लस में आर, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना मिलना है। अगर मैं शेयर मार्केट में investing की बात करता हूं तो मान लीजिए अठारह परसेंट या मान लीजिए बारह परसेंट या मान लीजिए पंद्रह परसेंट, किसी भी अमाउंट से आप कैलकुलेट करें, plus R, rate of interest क्या है अठारह बटे में एन, नंबर ऑफ टाइम, कितने टाइम आपने इन्वेस्ट किया है। फॉर एग्जाम्पल आपने तीन साल तक इन्वेस्ट किया, छत्तीस की पावर एन टी, यहाँ पर कितने टाइम के लिए, छत्तीस महीने के लिए आपने इन्वेस्ट किया है। तो ध्यान रखिए, यहाँ पर समझने वाली बात क्या है, मेरा कहने का मतलब compound interest को लेकर आपका डिजायर्ड अमाउंट क्या है ये आप निर्णय लें। आपको एक करोड़ रुपए चाहिए, आपको पचास लाख रुपए चाहिए, आपको दस करोड़ रुपए चाहिए, उसी के हिसाब से आपको कितना अमाउंट इन्वेस्ट करना है पर मंथ। वो दस हज़ार भी हो सकता है, एक लाख भी हो सकता है, पाँच लाख भी हो सकता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लीजिए आपको अठारह से तीस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। अब आप कहेंगे तीस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट कहाँ मिलता है? फ्रेंड्स, बहुत सारे शेयर्स पर आपको सिक्सटी परसेंट तक का इन्वेस्टमेंट इंटरेस्ट मिला हुआ है। किसी किसी शेयर पे बारह परसेंट का है, किसी पे अठारह का है, किसी पे बीस का है। और शेयर मार्केट का तो एक स्पेकुलेशन की तरह है कि कोई अंदाज़ा ही नहीं है कि कितना रिटर्न आपको मिल सकता है। एक एक रुपये का शेयर हज़ारों रुपये तक पहुंच सकता है लॉन्ग ड्यूरेशन में। तो आपको क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है वो इंपॉर्टेंट है, और कितना टाइम लगेगा। अगर आप प्रिंसिपल अमाउंट हाई रखेंगे तो आप लो टाइम में भी अपने टारगेट को अचीव कर लेंगे। अगर आपका investing अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट कम होगा तो आपको ज़्यादा समय के लिए इन्वेस्ट करना पड़ेगा। ठीक इस तरह समझ लीजिए आप दस साल के लिए निवेश करना चाहते हैं तो आपका अमाउंट हायर होना चाहिए। अगर आप पंद्रह साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अमाउंट इससे कुछ कम हो सकता है। बीस साल के लिए करना चाहते हैं तो अमाउंट और कुछ कम हो सकता है। तो आपको क्या निर्णय लेना है कि आप कितना पैसा निवेश करेंगे और कितनी समय अवधि के लिए करेंगे ताकि आप अपने डिजायर्ड रिजल्ट को हासिल कर सकें। इसके लिए करना क्या है, गूगल पर आप लिखिए compound interest कैलकुलेटर। जब ये compound interest कैलकुलेटर की शीट आपके सामने आएगी ना, तो वहाँ प्रिंसिपल अमाउंट डालिए, पर मंथ सेविंग डालिए कितनी करना चाहते हैं, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट आप एक्सपेक्ट करते हैं, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, अठारह परसेंट, और कितनी समय अवधि के लिए आप करते हैं। जब आप ये कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास पूरी शीट आ जाने वाली है कि आपका डिजायर्ड रिजल्ट, मतलब जो अमाउंट आपको चाहिए वो कितनी समय अवधि में पूरा होगा।
फाइन। और उसी रेशो में आपको अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाना होगा। फ्रेंड्स, उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट ज़रूरी क्या है, अगर आप कम समय में ज़्यादा टारगेट अचीव करना चाहते हैं तो आपको एक बात और ध्यान देनी होगी, और वो बात हमें बताती है, the more you learn the more you earn, the more you earn the more you save, the more you save the more you invest. ज़्यादा पैसा निवेश करने के लिए आपकी अर्निंग ज़्यादा होनी चाहिए, और अर्निंग केवल तभी ज़्यादा होगी जब आपके लर्निंग बेहतर होगी। इसीलिए try to learn something new every day in your life, try to grow your business, sales, import, export. इस तरह से जब आप चीज़ों को फोकस करेंगे तो आप अपनी अर्निंग को बढ़ा पाएंगे। इसके अलावा आप ऐसे रिसोर्सेज को ज़रूर सिलेक्ट करें अपनी लाइफ में जो आपको पैसिव इनकम के रूप में अर्निंग दे सकते हैं। आपकी कौन-कौन सी ऐसी प्रॉपर्टी है जो रेंट आउट हो सकती है, आपके कौन-कौन से इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं जो रेंट आउट हो सकते हैं, कौन सी ऐसी खाली लैंड है जो आप लीज पर किसी को दे सकते हैं, कौन-कौन से ऐसे रिसोर्सेज हैं जहाँ से आपको एक्स्ट्रा अर्निंग आ सकती है, कौन से ऐसे तरीके जिनसे आपके खर्चे कम हो सकते हैं जिससे आप अपनी इन्वेस्टमेंट को बढ़ा सकते हैं। तो आपको इन बातों पर फोकस करना होगा। जितना ज़्यादा बेहतर तरीके से आप इन चार स्टेप्स पर काम करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी इन्वेस्टमेंट होगी, और जितनी अच्छी इन्वेस्टमेंट होगी उतनी लॉन्ग टर्म के लिए आप बेहतर तरीके से इन्वेस्ट कर पाएंगे। इसीलिए इन चक्करों में ना पड़ें कि एक हज़ार रुपये लगा के मेरे को कितने साल में एक करोड़ रुपए मिल जाएंगे, या दस हज़ार लगाकर कितने साल में मेरे दस करोड़ हो जाएंगे। ये सब बेकार की बातें हैं। ये सिर्फ पढ़ने में, देखने में, सुनने में बड़ा मज़ा आता है, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में आपको अपनी अर्निंग पर काम करना होगा और इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए लर्निंग पर काम करना होगा। जब आप इन बातों को ध्यान में रखेंगे तो आपकी अर्निंग ज़रूर बढ़ेगी, अर्निंग बढ़ेगी तो इनकम बढ़ेगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।